नमस्कार दोस्तों, स्वागत है helloscholar में। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज मैं banks के बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताने जा रहा हूं, जैसे कि बैंक में गवर्नमेंट की shareholding कितनी है, बैंक की कितनी branches हैं, कितने assets हैं। ये सारी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं, चीजें हैं गवर्नमेंट बैंक से रिलेटेड। देखिए, अगर हम बात करें बैंक ऑफ बड़ौदा की, तो बैंक ऑफ बड़ौदा के headquarters हैं वडोदरा गुजरात में। government shareholding है 63.97%। इसका मतलब क्या है, गवर्नमेंट का इतना पैसा लगा हुआ है बैंक में, है ना। इसी वजह से हम इनका गवर्नमेंट बैंक बोलते हैं। गवर्नमेंट चीज क्या होती है कि जिसमें गवर्नमेंट का कुछ शेयर होता है, गवर्नमेंट का पैसा लगा होता है। बैंक ऑफ बड़ौदा की branches कितनी है, 8310। बैंक ऑफ बड़ौदा बना कब था, 1908 में, और टोटल assets हैं 12 trillion rupees, that is 160 billion dollar. ये जो आप डेटा देख रहे हैं ये 2021 लास्ट का है। और बैंक ऑफ बड़ौदा का revenue था 890,010, आठ लाख नब्बे हजार मिलियन रुपए। बैंक ऑफ India की बात करें तो बैंक ऑफ India के headquarters है मुंबई महाराष्ट्र में। government shareholding है 81%, branches हैं 5000, इस्टेब्लिश हुआ था 1906 में। टोटल assets हैं 7.3 ट्रिलियन रुपए, revenue है 484। बैंक ऑफ महाराष्ट्र पुणे में हेडक्वार्टर्ड है, government shareholding 90.97% है, branches हैं 2000 branches अप्रॉक्स आप मान लीजिए। 1935 में ये बैंक बना था। assets हैं इसके 1.97 ट्रिलियन रुपए और revenue है 144,950 मिलियन रुपए। आप देख सकते हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र एक छोटा सा बैंक है अगर बैंक ऑफ बड़ौदा या बैंक ऑफ India से आप कंपेयर करें। केनरा बैंक के headquarters है बेंगलुरु कर्नाटक में। गवर्नमेंट की shareholding है 62.9%, branches हैं 10,000, इस्टेब्लिश हुआ था 1906 में। टोटल assets हैं 11.6 ट्रिलियन रुपीस और revenue है 936,590 मिलियन रुपए। सेंट्रल बैंक ऑफ India के headquarters है मुंबई महाराष्ट्र में। government shareholding है 93%, branches है 4600, इस्टेब्लिश हुआ था 1911। टोटल assets हैं 3.7 ट्रिलियन रुपए और revenue है 259,910 मिलियन रुपए। देना बैंक बना था मुंबई महाराष्ट्र में, हेडक्वार्टर्ड है, ठीक है। अब तो जो देना बैंक है वो मर्ज हो चुका है, तो हमें इसके बारे में पढ़ने की जरूरत नहीं है देना बैंक के। इंडियन ओवरसीज बैंक हमारा चेन्नई तमिलनाडु में हेडक्वार्टर्ड है। government shareholding है 96%, branches हैं 3000, इस्टेब्लिश हुआ था 1937 में। टोटल assets है 2.74 ट्रिलियन रुपए और revenue है 225 240 मिलियन रुपए। पंजाब और सिंध बैंक ये भी एक छोटा बैंक है, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर्ड है। government shareholding है 97%, बहुत ज्यादा shareholding है गवर्नमेंट की इसमें। branches हैं 1500, इस्टेब्लिश हुआ था 1908 में। टोटल assets है 1.1 ट्रिलियन रुपए और revenue है 78,760 मिलियन रुपए।
Punjab national bank India का सेकेंड लार्जेस्ट बैंक है और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। गवर्नमेंट shareholding है 73 परसेंट, branches हैं 10,769, इस्टेब्लिश हुआ था 1894 में। टोटल assets हैं 12.8 ट्रिलियन रुपए और revenue है 949 900 मिलियन रुपए। स्टेट बैंक ऑफ India, जिसे शॉर्ट में एसबीआई बोलते हैं, ये India का लार्जेस्ट बैंक है। मुंबई में हेडक्वार्टर्ड है, गवर्नमेंट की shareholding है 57 परसेंट, branches है 22,219। सही सुना आपने, 22,219 branches हैं एसबीआई की। 1955 में बैंक बना था, 48 ट्रिलियन रुपए इसके assets हैं और revenue है 38 लाख 40,000 मिलियन रुपीस। आप देख सकते हैं कि एसबीआई India का लार्जेस्ट बैंक है और पीएनबी India का सेकंड लार्जेस्ट बैंक है। और एसबीआई और पीएनबी में कितना डिफरेंस है? एसबीआई में 22,000 branches हैं, पीएनबी में 10,000 branches हैं, 12,000 branches का डिफरेंस है। इसके अलावा जो एसेट है, पीएनबी के 12 ट्रिलियन assets हैं और एसबीआई के 48 ट्रिलियन assets हैं। तो देख सकते हैं कि कितना गैप है लार्जेस्ट बैंक और सेकंड लार्जेस्ट बैंक में। इसीलिए banks का मर्जर किया जा रहा है ताकि India में एसबीआई के तरीके चार पांच बड़े banks बनाए जा सके। यूको बैंक कोलकाता में हेडक्वार्टर्ड है, 95 परसेंट गवर्नमेंट की shareholding है, branches हैं 3000, इस्टेब्लिश हुआ था 1943 में। टोटल assets हैं 2.53 ट्रिलियन रुपए और revenue है 181 660 मिलियन रुपए। ये भी छोटा सा बैंक है। यूनियन बैंक मुंबई में हेडक्वार्टर्ड है, 83 परसेंट गवर्नमेंट की shareholding है, 9000 अप्रॉक्स branches हैं, 1919 में बना था, 10 ट्रिलियन रुपए इसके assets हैं और आठ लाख आठ लाख बत्तीस हजार रुपए इसका revenue है। तो आप देख सकते हैं कि India का लार्जेस्ट बैंक है एसबीआई, टोटल branches है बाईस हजार के आसपास। सेकेंड लार्जेस्ट बैंक है पीएनबी और India का मान लीजिए ओल्डेस्ट बैंक जो आज भी चल रहा है वो है पीएनबी। 1894 में स्टार्ट किया गया था पीएनबी और 1955 में स्टार्ट किया गया था एसबीआई। इसके अलावा अगर हम प्राइवेट banks की तरफ ध्यान दें तो जो तीन सबसे बड़े प्राइवेट banks हैं, एचडीएफसी बैंक मुंबई में हेडक्वार्टर्ड है, ये स्टार्ट हुआ था 1994 में और branches हैं 5600, 5600। इसके assets हैं 17 लाख 99,506 करोड़, ठीक है। और यहाँ पर इसका जो revenue है वो है 155855 करोड़। आईसीआईसीआई बैंक गुजरात में हेडक्वार्टर्ड है, वडोदरा में, ये भी 1994 में स्टार्ट हुआ था, इसके भी 5000 branches हैं। एक्सिस बैंक मुंबई में हेडक्वार्टर्ड है, 1993 में स्टार्ट हुआ था और इसके भी 4500 branches हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो प्राइवेट banks है, प्राइवेट banks में आप सबसे ज्यादा branches एचडीएफसी की ही है, छप्पन सौ। तो छप्पन सौ branches हैं सबसे बड़े प्राइवेट बैंक की, और जबकि जो सबसे बड़ा सरकारी बैंक है उसकी बाईस हजार branches हैं।
तो अगर आप तीनों को मिला दें, तीनों जो भारत के सबसे बड़े प्राइवेट बैंक से तीनों को मिला दें, तो वो एसबीआई के बराबर नहीं पहुँच सकता है। एसबीआई क्या, जो सेकेंड लार्जेस्ट बैंक है पीएनबी, पीएनबी के बराबर भी बहुत मुश्किल से पहुँचेंगे ये। तीनों को जब आप मिलाएँगे तब वो पीएनबी के बराबर पहुँचेंगे। और तीन क्या, अगर आप पाँच या दस सरकार, दस प्राइवेट banks भी मिला दें तो भी वो एसबीआई के बराबर नहीं पहुँच सकते हैं। इतना बड़ा बैंक है एसबीआई। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.